नमस्कार दोस्तों, Raj Singh Nursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो दोस्तों बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत अच्छी और बहुत पुरानी जानकारी देने जा रहा हूँ। अगर आपके पास किचन गार्डन में सब्जी वगैरह है, फल फ्रूट का पौधा है या कोई और पौधा है, जो मैं ये चीज़ बताऊं आप उसमें एक बार यूज करके देखना, हफ्ते में दो तीन बार यूज करके देखना। बिल्कुल नेचुरल चीज़ है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी है। ये मैं आज क्यों बता रहा हूँ, मेरे दिमाग में आया कि बहुत से कहते हैं यार केमिकल डाल डाल के थक चुके हैं, बगीचे में कीड़े मकोड़े मारने के लिए, सब्जियों में मारने के लिए हमें ये दवाइयाँ यूज करनी पड़ती हैं। तो दोस्तों जब हम आठ सात साल के थे तो जब हम देखते थे गांव में, तो हमारे जो बुजुर्ग आदमी होते थे वो उस टाइम ये दवाई नहीं होती थी, उस टाइम वो कैसे यूज़ करते थे और कैसे अपने बगीचे में फल फ्रूट को या अपनी बागवानी में कोई सब्जी लगा रखी है खेत खलियान में, उसको कैसे बचाते थे। कुल मिला के अस्सी परसेंट आदमियों को हम देखते थे तो ये वो ये काम करते थे जो मैं आज बताऊंगा। आज आप, आप घरों में छोटे-छोटे अपने किचन गार्डन बना के रखे हैं ना, उसमें आप इस काम को यूज़ करिए। और वो करते क्या थे, पहले क्या था, ये गैस वगैरह नहीं होती थी, चूल्हे यूज करते थे सब, चूल्हे में लकड़ी और उपले का प्रयोग करते थे सब, उसमें खाना पकता था। और जब वो चूल्हे की राख दोस्तों इकट्ठी हो जाती थी तो धीरे धीरे वो निकाल के उसको इकट्ठा करते रहते थे और जैसे ही बोरा भर जाता था दोस्तों तो वो उसको तुरंत लेके खेत में पहुंचते थे। ये हमने अपनी आंखों से देखा और हमारे सामने उस टाइम हमारी उम्र होती थी सात आठ साल की, तो हम देखते थे ये क्या कर रहे हैं। और वो क्या करते थे, वो सुबह सुबह जाते थे, सूर्य निकलने से पहले खेत में पहुंच जाते थे। जो रात को ओस गिरती है दोस्तों, वो सुबह सुबह जाके ओस गिरी तो हमारी कोई भी फसल है या कोई भी सब्जी वगैरह है, कोई भी फल फ्रूट का पौधा है, उस पर वो उसको छिड़कते थे। वो छिड़कते थे तो वो चिपक जाती थी, तो वो कीट पतंगों से खूब बचते थे पौधे और उसको यूज़ करते थे। वो कोई बीमारी नहीं फैलाती थी और कीट पतंगे भी भाग जाते थे और मर भी जाते थे। तो वो देखते थे। और यह भी मेरे दिमाग में भी आया कि हर भाई अपने गमले में हर सब्जी उगाना चाहता है, छोटा-छोटा किचन गार्डन बना रखा है, तो उसमें आप ये केमिकल छिड़कते हो, तो एक बार आप ये देख के देखना, ये बिल्कुल देसी काम है। और ये देखिए मैंने ये थोड़ी ही राख इकट्ठी कर रखी है। राख वो होनी चाहिए लकड़ी की या उपले की, वो राख नहीं होनी चाहिए कि आप ये कोयले वाले राख ले लो, वो काम नहीं करेगी। ये देखिए ये हमने थोड़ी राख दो तीन दिन की इकट्ठी की है, और ये देखिए मैं, ये मैंने छान के भी देखा है थोड़ा। और ये जो राख है इसके अंदर लकड़ी और उपले की राख है। ये नहीं कि आप कोयले की राख ले लो या कोई उसमें कुछ हो, इसमें प्लास्टिक वगैरह कुछ नहीं है। ये प्योर लकड़ी और कोयले की राख, उपले की राख है। तो आप ये देखिए, इसको हम धीरे धीरे इसको छानेंगे। छानने से क्या होगा, ये एक पाउडर सा बन जाएगा। इसको वैसे ना डालें, ये देखिए, ये देखिए, ये जो आप सूखा पाउडर लेते हो उसकी तरह बन जाएगा, देख रहे हो। ये देखिए, ऐसे छानिए इसको पहले, इसमें कोई कचरा वगैरह होगा वो निकल जाएगा। ये देखिए, आप कोई भी झरना वगैरह लेके आसानी से, ये देखिए ऐसे ये छान दिया हमने। हम पूरा नहीं छानेंगे, आपको थोड़ा छान के दिखाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, इसमें थोड़ा ही कचरा भी निकल गया। ये देखिए क्या शानदार बना है। ये देखिए, ये एक पाउडर सा बन गया है। ये इसको छानने से बहुत आसान रहेगा। ये देखिए क्या शानदार पाउडर बना है ये। तो जो ये राख है ना, ये आप इसको ऐसे छान के, जैसे कि आप सूखे पत्तों पर मत डालना, जैसे हम आपको बताते हैं ना कोई भी पाउडर वगैरह है आप सूखे पत्ते पर ना डालें, या तो सुबह सुबह जल्दी उठें जब ओसगिरी मिले, या आप पहले पत्तों पर पानी मारिए, अपने पौधों पर पानी मारिए और 10 मिनट रुकने के बाद फिर इसको छिड़किए। अब ये जैसे कि ये सूखा पौधा हमारा देखिए, इस पर हम डालेंगे ना, ये देखिए ये रुकेगी नहीं, ये रुकेगी नहीं, ये उड़ जाएगी हवा से। और हम सुबह सुबह डालेंगे तो ये आराम से चिपक जाएगी और धूप निकलेगी फिर भी नहीं ये उड़ेगी। तो आप इसको राख को आप ऐसे डाल के एक बार देखना, ये ना कोई बीमारी फैलाएगी, जो सब्जी वगैरह फल फ्रूट लगा रखा है वो नेचुरल रहेगा। जैसे कि आप पालक, धनिया, पत्तेदार सब्जी मान के चलो, उस पर आप छिड़कोगे ना तुरंत ये साफ हो जाएगा। ये किसी पर भी छिड़क सकते हो, आ, आप एक बार इसको छिड़क के देखना, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। ये हमारे स्वास्थ्य को भी ख़राब नहीं करेगी और हमारे लिए बहुत लाभकारी रहेगी वो सब्जी वगैरह। तो पहले हमारे जो बुजुर्ग आदमी थे, और इसमें से मैं ये कहता हूँ कि जो भाई बहन मेरी उम्र के हैं उनको भी कुल मिला के इस चीज़ का पता होगा पहले वो कैसे करते थे। आजकल के जो हमारे बच्चे हैं उनको इस चीज़ का पता नहीं है। तो ये मैंने बैठे बैठे सोचा, ये आज मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप बागवानी में किचन गार्डन बना के रखते हैं या फल फ्रूट है तो उस पर इसको यूज़ करके देखिए, इसका आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। मगर आप इसको गीले पौधे हों, सुबह सुबह आपको जल्दी उठना पड़ेगा जब छिड़किए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इसको मैं देखिए पूरा तो मैं नहीं छाणूंगा, जैसे कि देखिए चलता हूँ मैं आपको, मैं हमारा टमाटर दिखाऊंगा आपको, आइए।
ये हमने टमाटर लगा रखे हैं, ये हमने टमाटर लगा रखे हैं बहुत, इसका मैंने खरपतवार हो गया था बहुत निकाल दिया। और ये झाड़ी वगैरह मैंने इसलिए लगा रखी है कि इसमें कुत्ते बहुत आ जाते हैं घूमते हुए। देखिए कितना टमाटर लगा हुआ है। अब इसमें इतना फल लगेगा, ये हमारे को अप्रैल तक खूब फल देगा। इसमें बीस तीस पेड़ लगा रखे हैं मैंने। और ये हम सुबह, मैं इसको सुबह टाइम से उठ के मैं जब डाल लूँगा इसमें ऐसे, देखिए ये देखिए ऐसे, आप इसको ऐसे भी डाल सकते हो। देखो कितना शानदार है ये, ऐसे आप इसको ऐसे डालिए, ये देखिए, देख रहे हो, ये देखो, ये देखो, ये। तो पहले ये ऐसे काम करते थे और वो शरीर भी ठीक रहता था और ये शरीर को नुकसान भी नहीं पहुंचाता। ये देख लो, ऐसे ऐसे डालिए आप, ये आप किसी भी पौधे में डाल सकते हैं और बहुत शानदार रहेगा, स्वास्थ्य को सही रहेगा, जो हमारे पेड़ पौधे हैं बहुत अच्छे हो जाएंगे। ये देखिए, तो आप ऐसे इस राख का प्रयोग कर सकते हैं। ये आपके स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभकारी रहेगी। और जो कीट पतंगे हैं, कीड़े मकोड़े हैं, जो हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं और फिर उस पर हम केमिकल डालते हैं, वो केमिकल हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाता है, कीट पतंगे मर जाती हैं, तो फिर भी उसका इस इसमें असर रहता है। तो आप एक बार इस राख का देसी काम बिल्कुल पुराने जो बुजुर्ग आदमी करते थे वो करके देखिए। अगर आपको संभव हो तो कहीं मिल जाए तो बहुत अच्छा लगेगा और आपको तकलीफ नहीं पहुंचेगी शरीर में और आपको नेचुरल मिलेगा। और ये देखिए, मैं थोड़ा अपनी गोभी पर भी छिड़क के दिखाता हूँ आपको। ये हमारी पछेती गोभी की पौध लगी हुई है, ये देखिए, इस पर भी मैं छिड़क दूंगा। देखिए ऐसे छिड़किए आप, ऐसे, कोई डरने वाली बात नहीं है। अगर ये देखिए, ये ये हमारे गोभी लगी हुई है, तो आप अपने छोटे छोटे किचन गार्डन में अमरूद, नींबू, कोई भी चीज़ है उस पर कुछ भी आ जाता है तो बिल्कुल आपको थोड़ा हाँ कष्ट करना पड़ेगा। तो सुबह सुबह उठिए, ओस बहुत मिलती है, उस टाइम ये काम करिए, नहीं पानी मारिए। ये बार बार मैं तीन चार बार बोल चुका हूँ दोस्तों, ऐसे प्रयोग करिए।
और आप।
आप इस आ, आप इस राख के पाउडर को अपनी मिट्टी में भी मिला सकते हैं। अगर मिट्टी में नहीं मिला सकते तो आप अपने पौधे लगे हुए हैं उन गमलों के ऊपर भी डाल सकते हैं, छिड़क भी सकते हैं और डाल भी सकते हैं। इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट रहेगा। आप उसको गमले में चारों तरफ डाल के गुड़ाई कर दें, जैसे आप और खाद डालते हो, उसका भी बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट, रिजल्ट आपको मिलेगा और आपके पौधों में विकास आगा आएगा। आप एक बार यूज़ करके देखिए, तो आप केमिकल से बच सकोगे और आपको थोड़ा नेचुरल मिलेगा। जो हमारे बुजुर्ग आदमी करते थे वैसे ही आपको अच्छी चीज़ें मिलेंगी, स्वाद बहुत बढ़िया मिलेगा। और आजकल हम जो जहर खा रहे हैं उससे बच सकते हैं दोस्तों। आप ये बिल्कुल ये राख है ना, बहुत काम की चीज़ है, आप इसको यूज करिए, प्लीज़ प्लीज़ एक बार यूज करके देखिए। तो दोस्तों ये मेरा काम आपको कैसा लगा आप इसको थोड़ा बताइए और इसको एक बार प्रयोग करके देखिएगा आपका बगीचे में क्या फ़ायदा होता है या नुकसान होता है। नमस्कार, जय हिंद।